है सीधा कि भाई कौन से चीज़ में क्या है ना? हमने थोड़ा सा डिटेल में जाना है। ऐसे नहीं रचना कि 200 बी दो सौ तैंतालीस के ए में क्या है, बी में क्या है, सी में क्या है, ये तो आपको पता होना ही चाहिए। लेकिन उसके अंदर भी क्या चीज़ें हैं, अगर आपको अच्छे से जड़ से नॉलेज होगा तो आप अच्छे से कर पाओगे, है ना। जो 243 के डी का जो फर्स्ट है, इसमें क्या कहा गया, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जाति और अनुसूचित, तो पूछ लिया कि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए सीटों के आरक्षण की चर्चा किस अनुच्छेद में है? तो अगर तो लिख देगा अनुच्छेद 243 D, 243 B, 243 C, 243 G, E, जो भी कुछ लिख देगा ऑप्शन तो, तो ठीक है 243 D आ जाएगा। लेकिन कई बार वो क्या करता है, यूपी पीसीएस के पेपर में भी आया था और ग्रुप सी के पेपर में भी आया था, यूपी में ही। अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए सीटों के आरक्षण की चर्चा किस अनुच्छेद में, उसने लिखा 243 D first, 243 D second, 243 D third और डी फोर्थ, ऐसे करके ऑप्शन दिए थे, फंस जाएंगे यहाँ पे। अनुसूचित जाति मतलब अनुसूचित जाति क्या होता है, एससी, और अनुसूचित जनजाति मतलब एसटी। यहाँ पे ओबीसी की बात भी नहीं की गई है, केवल एससी और एसटी की बात की गई है। और कहा गया है कि जो एससी और एसटी होगा उनको जो पंचायतों में आरक्षण दिया जाएगा वो किस आधार पर दिया जाएगा, जनसंख्या के आधार पर दिया जाएगा। समझ गए ना। अब आरक्षण किसका आधार पर होगा, जनसंख्या के आधार पर। और ये जो सीटों का जो आरक्षण होगा ना, वो क्या होगा आपके पास, चक्रीय क्रम में होगा। कैसे होगा, चक्रीय क्रम में। अब देखो जरा ये चक्रीय, इसको भी पूछता है पेपर में। चक्रीय क्रम का मतलब है कि जैसे सपोज यहां पे जो है एसटी भी है, एससी भी है, ओबीसी भी है, तीनों कैटेगरी है इस गांव में। और हो सकता है कि एसटी की जनसंख्या ज्यादा, भाई ऐसा तो नहीं होगी छाप के बराबर ही होगी, भाई किसी की ज्यादा होगी, एसटी की ज्यादा होगी, एससी की कम होगी, हो सकता है ओबीसी की और भी कम हो, या हो सकता है सब ज्यादा ओबीसी की हो, किसी की भी ज्यादा हो सकती है। तो चक्रीय क्रम का मतलब है कि जरूरी नहीं है कि किसी की जनसंख्या कम हो तो उसकी सीट ही नहीं आएगी। कहने का मतलब है कि अभी एसटी की सीट है तो हो सकता है कि अगले पांच साल में या दस साल में एसटी की सीट की जगह क्या आ जाएगी, एससी की हो जाएगी, चाहे जनगणना ना भी हो। और हो सकता है कि अगले पांच साल के बाद या दस साल के बाद क्या हो जाएगी, ओबीसी की सीट हो जाएगी। तो ये चक्रीय क्रम का मतलब है कि उनकी सीटें जो है बारी बारी से क्या हो जाएगी, सीटें चेंज होते जाएगी। आप लोगों ने सेकंड पॉइंट में बात करता हूं महिलाओं की, है ना। जो महिलाओं की जो सीटें होगी जो महिलाओं की जो सीटें होगी, कहाँ की बात कर रहे हैं? पंचायत की बात कर रहे हैं, पूरे देश के नियम की बात कर रहे हैं। कुछ नियम तो ऐसे हैं जो अपने अपने स्टेट में अलग अलग है, लेकिन हम उस नियम की बात करें जो पूरे देश में लागू होते हैं, है ना। तो जो महिलाओं और एग्जाम में यही आते हैं, वो नहीं आते जो अलग अलग स्टेट में अलग अलग, उनको कभी पूछता भी नहीं जीके में। सीटों की जनसंख्या, जो महिलाओं की सीटें होगी वो एक तिहाई क्या होगी? आरक्षित होगी। ये देखो भाई, सीटों की जनसंख्या जो महिलाओं के लिए होगी वो एक तिहाई आरक्षित होगी। ये जनसंख्या के आधार पर नहीं है, ये एक तिहाई सीट जो है महिलाओं को देनी ही देनी है, चाहे कुछ भी हो जाए। अगर मैं इसके अगले भाग की बात करूं, भाग तीन की, तो वो कह रहा है कि एससी और एसटी का भी क्या है, एससी एससी महिलाओं को भी क्या है, महिलाओं की सीटें भी क्या होगी, एक तिहाई क्या होगी, आरक्षित होगी। दोनों ही दोनों महिलाओं की बात करा। अब जरा समझना बात, बात समझना जरा। एक बटे तीन का मतलब है तैतीस परसेंट, तैतीस परसेंट सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित है पूरे देश में। पूरे देश की जो आपकी क्या है, अब, ग्राम पंचायत हैं, उनमें तैतीस परसेंट सीटें महिलाओं को हर ग्राम पंचायत में होगी होगी। अब यहाँ पे एसटी और एससी अलग बोल दिया, ये अलग बोल दिया, ये तो कुल सीटों की बात कर रहा। कुल सीटों का मतलब कि अगर आपके गांव में या आपके जिले की बात करते, जिला पंचायत की तो जिले की बात करें, गांव ग्राम पंचायत को गांव की बात हो गई, इसमें अगर बाई चांस टोटल सौ सीटें हैं या फिर हमने ले लिया हजार सीटें हैं, तो हजार सीट का एक तिहाई कितना हो जाएगा भाई, कितना हो जाएगा एक तिहाई भाई, तैतीस परसेंट, तीन सौ तीस, तीन सौ तैतीस मान के चलो, है ना, इतना हो गया। तो एक हजार सीटें आएगी तो उनमें से तीन सौ तैतीस सीटें जो है महिलाओं की आएगी आएगी, वो चाहे जनरल हो, चाहे एसटी हो, चाहे ओबीसी हो, मतलब ऑल ओवर की बात कर रहे हैं। फिर अगर बात करते हैं एसटी एससी की, तो एसटी एससी में भी क्या है, तैतीस परसेंट ही देना पड़ेगा। बाई चांस यहां पे हजार सीटें थी टोटल पूरे स्टेट में, या फिर हम किसी गांव की क्षेत्र की बात कर लें, और हजार सीटों में से हमने कहा कि सौ सीटें आ गई किसकी, एसटी की, सौ सीटें आ गई ओबीसी की, हालांकि इसमें ओबीसी की बात नहीं कर रहा, पर फिर भी चलो क्लियर कर लेते हैं यहीं पे। और सौ सीटें आ गई आपकी किसकी, एससी की, सौ सौ सीटें आ गई। तो इन एसटी की जो सौ सीटें हैं, इन सौ सीटों में से तैंतीस परसेंट सीटें यानी कि तैंतीस सीटें महिलाओं को दी जाएगी एसटी की, और बचेगी कितनी परसेंट, सड़सठ परसेंट, वो आपकी जो है एसटी के जो जेंट्स होंगे उनके लिए होगी। अब जो जेंट्स की सीट होती है ना, उसमें महिला लड़ सकती है, लेकिन जेंट्स जो है महिला की सीट पे नहीं लड़ सकता। यानी कि कुल मिला के जो ये देखो, ये जो तैंतीस सीटें वो किसकी है, फीमेल की, और जो मेल के लिए बची यहाँ पे वो कितनी बची, सड़सठ।
जो सड़सठ होती ना, हम इसको एसटी जनरल बोल सकते हैं, और जो जनरल का मतलब होता है उसमें सब लोग फाइट कर सकते हैं। अभी हम एसटी की बात करें, एसटी का मतलब क्या है कि एसटी का मतलब है कि एसटी के लिए जितनी सीटें आरक्षित है उसमें केवल एसटी वाला ही फाइट कर सकता है, जनरल वाला उसमें नहीं जा सकता, ना एससी वाला जा सकता उसमें। लेकिन जो जनरल की सीट होती है उसमें एसटी वाला जा सकता है, एसटी वाला उसको खा सकता है, लेकिन जनरल वाला एसटी की एससी की सीट को नहीं खा सकता। यही तो जनरल की सबसे बड़ी घाटा है, है ना। तो ये सड़सठ सीटें अगर अगर हमने यहाँ पे भी आरक्षित कर दिया एसटी में भी, तो एसटी के जो पुरुष होंगे उन पुरुषों की जो सड़सठ सीटें, इसमें महिला भी चुनाव लड़ सकती है और पुरुष भी। लेकिन जो ये महिला की तैंतीस सीटें है ना, इसमें केवल महिला ही जाएगी, इसमें पुरुष नहीं जा सकते। ओबीसी की भी अगर बाई चांस जो है सौ सीटें आ गई तो इस सौ में से जो है तैंतीस सीटें किसकी हो जाएगी, महिलाओं की। एससी की भी सौ सीटें आएगी तो इसमें तैंतीस सीटें किसकी आ जाएगी, महिलाओं की आ जाएगी। समझ रहे हो बात को? तो इस तरीके से जो है ये सीटों का आरक्षण है। अब हम बात कर रहे थे, अभी थोड़ी देर पहले प्रश्न पूछा था आपसे हमने कि जो देश की पंचायतों में महिलाओं के लिए जो सीटों का आरक्षण वो किस आधार पर है, जनसंख्या के आधार पर है या जनसंख्या के आधार पर नहीं है, या दोनों या इनमें से कोई नहीं। सीधा सिंपल सा क्वेश्चन था, तो आंसर था इसका जनसंख्या के आधार पर नहीं है। बी वाला ऑप्शन सही था कि जनसंख्या के आधार पर नहीं है। जो महिलाओं की सीटें हैं वो जनसंख्या के आधार पर नहीं है, उसको सीधा फिक्स किया हुआ, महिला वहां पे कितनी भी हो वहां फिक्स कर दिया तैंतीस परसेंट सीटें तो महिलाओं को जाएगी जाएगी, भले इसी के लिए सीटों का आरक्षण। तो जो ओबीसी के लिए सीटों का आरक्षण होगा पंचायत में वो किसमें है, यह अनुच्छेद आपको याद रखना है। खास बात क्या आ गई यहां पे, जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आ गए वो क्या आ गए, सबसे पहली बात कि जो एससी और एसटी होगा, एससी और एसटी होगा वो सीटों का आरक्षण किस आधार पर होगा, किस आधार पर होगा, जनसंख्या के आधार पर। महिलाओं के लिए जो सीटों का आरक्षण होगा वो किस आधार पर होगा, जनसंख्या के आधार पर नहीं होगा, वन थर्ड या फिर तैंतीस परसेंट आरक्षण है महिलाओं के लिए, वो फिक्स है, है ना। तीसरा पॉइंट, जो ओबीसी के लिए आरक्षण होगा ना, ओबीसी के लिए भी आरक्षण क्या है, जनसंख्या के आधार पर नहीं होगा। ओबीसी के लिए क्या है, नियम बनाया जा सकता है, इसके लिए भी विधानमंडल क्या बनाएगा, नियम बनाएगा। होती है वो चक्रीय क्रम में आपकी चेंज होते जाएगी। दूसरी बात कि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी एससी के लिए जो सीटों के आरक्षण की बात है वो किस जनसंख्या के आधार पर तो ही, पर किस अनुच्छेद में, 243 के डी के फर्स्ट में, है ना। महिलाओं के लिए किस में है, 243 के डी के सेकंड में, जो इंपॉर्टेंट चीज है ना महिलाओं के लिए। इसके बाद जो है एससी एसटी की महिलाओं के लिए सीटों का आरक्षण इतना ज्यादा नहीं पूछता, पर पिछले 243 के डी का थर्ड है, और ये इंपॉर्टेंट है भाई ये वाला, है ना। ओबीसी के लिए जो सीटों के आरक्षण की व्यवस्था की जा सकेगी वो किस अनुच्छेद के तहत, तो 243 का डी का क्या जाएगा, फिफ्थ, है ना। टॉपिक है वो बड़े इंपॉर्टेंट है। देखो पंचायत की, पंचायतों की जो अवधि होगी वो कितने वर्ष की होगी, पांच वर्ष की होगी। कितने वर्ष की होगी, पाँच वर्ष। पंचायत की अवधि कितने वर्ष की होगी? पाँच वर्ष की होगी। यानी कि अगर 2021 में बनेगा तो 21 से 22, 23, 24, 25, 26, 2020 में बनेगा तो 21, 22, 23, 24, 25, है ना। 2019 में बनेगा तो 20, 21, 22, 23, 24, ऐसे करके, है ना। तो पंचायतों की जो अवधि होगी वो कितने वर्ष की होगी? पांच वर्ष की। इसका मतलब क्या होगा कि जो इसके सदस्य होंगे, पंचायतों के जो सदस्य होंगे, उनका कार्यकाल भी कितने वर्ष का होगा? पांच वर्ष का होगा। प्रधान का कार्यकाल हो, चाहे क्षेत्र पंचायत का कार्यकाल हो, चाहे जिला पंचायत का कार्यकाल हो, चाहे उनके अध्यक्ष का कार्यकाल हो, चाहे सदस्य का कार्यकाल हो, सबका कार्यकाल कितने वर्ष का होगा? पांच वर्ष का होगा। क्योंकि जब उसकी अवधि पांच वर्ष की है तो उनका कार्यकाल भी पांच वर्ष का है। अब देखो यहाँ पे खास पॉइंट, यदि क्या हो आपकी पंचायत, यदि पंचायत विघटित हो जाए, पंचायत विघटित हो जाए, समझना जरा भाई यहाँ पे खास पॉइंट है। यदि पंचायत विघटित हो जाए, पंचायत विघटित होने का मतलब है, हैं जैसे सरकार का गिर जाना है तो सरकार विघटित हो जाती है, तो पंचायत भी कैसे खत्म हो सकती है? पंचायत का खत्म हो जाना है ना। तो कैसे विघटित हो सकती है कि या तो भाई किसी पंचायत का सदस्य जैसे प्रधान होता है, या क्षेत्र पंचायत या जिला पंचायत है, या अध्यक्ष है, सदस्य कोई भी हो सकता है, तो उसकी क्या हो सकती है? मृत्यु भी हो सकती है, मृत्यु होने पर, है ना। और या फिर क्या हो सकता है कि वो त्याग पत्र दे दे, मतलब पद को क्या है, छोड़ दे। समझ गए ना। अगर ऐसा हो जाए तो क्या होता है कि अगर ऐसा हो जाए और उसका कार्यकाल खत्म होने के लिए छह माह से कम समय का कार्यकाल, छह माह से कम समय का कार्यकाल शेष बचा हो, देख रहे हो क्या कह रहे हैं, छह माह से कम समय का कार्यकाल शेष बचा हो तो चुनाव नहीं होगा। याद रखना ये पॉइंट आते हैं पेपर में, तो चुनाव नहीं होगा। छह महीने से कम समय का कार्यकाल अगर शेष बचा था और उस समय जो है डेथ हो जाती है, प्रधान हो, क्षेत्र पंचायत हो, जिला पंचायत, तो उसके लिए फिर चुनाव नहीं होगा। यानी कि कहने का मतलब है कि अगर कोई प्रधान था और वो प्रधान जो है जब प्रधान बना तो उसके बाद से उसको जो है चार वर्ष और छह माह, चार वर्ष छह माह जो है उसने अपने कार्यकाल के पूरे कर लिए थे। अब बचे तो उसको कितने, छह महीने और बचे थे, लेकिन इस समय उसकी क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है, तो फिर क्या होगा आपका, चुनाव नहीं होगा, फिर चुनाव नहीं होगा। समझ गए ना। दूसरी बात कि यदि कार्यकाल छह माह या इससे अधिक समय का शेष बचा हो, कार्यकाल छह माह या इससे अधिक समय का शेष बचा हो, तो क्या हो जाएगा उस पद के लिए? तो क्या होगा फिर? तो चुनाव होगा। तो उस पद के लिए क्या होगा? चुनाव होगा। और जो चुनाव होगा ना, वो चुनाव जो है, चुनाव या फिर आप ये बोल सकते हो, या फिर आप बोल सकते हो नए सदस्य को, नए सदस्य को शेष कार्यकाल, शेष कार्यकाल के लिए चुना जाएगा। ये देख रहे हो, बहुत खास पॉइंट है। शेष जो नया सदस्य चुना जाएगा, बाई चांस किसी की डेथ हो जाती है तो नया सदस्य जो चुना जाएगा वो क्या है कि जो शेष कार्यकाल होगा बचाओ, उस कार्यकाल के लिए ही चुना जाएगा। इसका मतलब ये नहीं कि नया सदस्य जो है बाई चांस प्रधान की डेथ हो गई, बीच में नया प्रधान चुना जाएगा तो वो पांच साल के लिए नहीं चुना जाएगा, शेष कार्यकाल के लिए। कहने का मतलब है कि अगर बाई चांस कोई प्रधान था, हम किसी प्रधान को ही ले लेते हैं यहाँ पे, कोई प्रधान था और इस प्रधान का जो ये प्रधान जो था इसने चार वर्ष का कार्यकाल पूरा कर दिया, चार वर्ष का कार्यकाल पूरा कर दिया, या फिर हम ये भी बोल सकते हैं कि तीन वर्ष का कार्यकाल पूरा कर दिया उसने। तो चार वर्ष का कार्यकाल कर दिया था उसने और इसकी यहाँ पे क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। तो शेष कार्यकाल कितना बचा, एक साल बचा, पांच साल का होता कार्यकाल। तो जो नया सदस्य आएगा, जो नया सदस्य आएगा, नया सदस्य एक वर्ष के लिए ही क्या है, एक वर्ष के लिए चुना जाएगा। समझ रहे हो? बाई चांस कोई पुराना सदस्य था, प्रधान था कोई, उसने तीन वर्ष का कार्यकाल कर रहा है और तीन वर्ष में उसकी डेथ हो जाती है, तो कितने साल बचे थे, दो साल, और दो साल बचे थे और उसकी मृत्यु हो गई। तो जो नया सदस्य है, जो नया सदस्य है, वो नया सदस्य कितने वर्ष के लिए चुना जाएगा, दो वर्ष के लिए। और फिर जो ये इसका कार्यकाल खत्म हो जाएगा, फिर नए चुनाव जब होंगे तो नए चुनाव जब होंगे तो उसके लिए जो सदस्य चुना जाएगा वो पूरा के पूरा पांच वर्ष के लिए। और इनका जो चुनाव होगा, इनका जो जब किसी भी सदस्य की मृत्यु हो जाए या पद खाली हो जाए तो ये चुनाव जो है छह माह के भीतर क्या है करवाना होगा, छह माह के भीतर करवाना होगा। और तब तक उस पद को कौन संभालेगा, जो उपाध्यक्ष होगा या उप प्रधान होगा, ऐसे करके। बाई चांस जो है ये प्रधान था कोई, इसकी डेथ हो गई, तो इसकी डेथ हो गई तो आपको पता है कि अध्यक्ष के साथ उपाध्यक्ष ही बनता हो, बनने का कारण ये है कि अध्यक्ष ना रहे तो उपाध्यक्ष उस काम को संभाल लेगा तब तक जब तक नया ना आ जाए। तो वो क्या करेंगे, उपाध्यक्ष जो है तब तक जो उप प्रधान होगा, उप प्रधान प्रधान का कार्यभार संभालेगा।
लेकिन संविधान में नियम है, वो चाहे विधायक का चुनाव हो, चाहे सांसद का चुनाव हो, चाहे प्रधान का हो, चाहे क्षेत्र पंचायत का, अगर कोई पद खाली हो जाए, किसी की डेथ हो जाए या कोई छोड़ दे या किसी और कारणवश खाली हो जाए पद, तो उसको छह माह के अंदर अंदर भरना होता है। तो वो ज़्यादा से ज़्यादा जो उप प्रधान होगा वो छः महीने के लिए ही रह सकता है, इससे ज़्यादा समय के लिए नहीं ले रह सकता है। तो उसको जो है दो तीन महीने में क्या करवा देते हैं, वैसे नॉर्मल चुनाव एक दो महीने में तो चुनाव हो जाता है, तब तक वो पूरी पावर किसके पास चली जाएगी, जो उप प्रधान होगा। अब यहाँ पे बात करते हैं जरा इस पॉइंट की, ये वाला पॉइंट देखो, यदि कार्यकाल छह माह या इससे अधिक समय का बचा हो तब तो चुनाव होंगे, लेकिन कार्यकाल अगर छह माह से कम समय का बचा है तो शेष कार्य छह माह से कम समय का बचा है तो क्या होगा, आपको चुनाव नहीं होगा, क्योंकि छह माह के लिए तो उप प्रधान ही पद पर रह जाएगा, समझ रहे, क्योंकि वो जो है छह माह आपका गैप हो सकता है उसके बीच में, छह माह से ज्यादा नहीं। अगर छह माह से एक भी दिन ज्यादा हुआ ना बचा हुआ तो चुनाव करवा दिए जाएंगे, एक भी दिन अगर ज्यादा हुआ तो चुनाव करवा देंगे, क्योंकि वो छह माह से ज्यादा उप प्रधान रह ही नहीं सकता, छह माह के अंदर अंदर तो चुनाव करवाने ही पड़ते, चाहे उसको एक ही दिन के लिए क्यों ना बनाना पड़े, समझ रहे हो बात को। तो ये चुनाव फिर होंगे, ये नियम है। तो समझ गए ना इन पॉइंट को, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है भाई यहाँ पे, नहीं है ना? तो इन चीजों को आप लोग अच्छे से पढ़ लेना जरा, नेक्स्ट नोट।